Hello dear students, welcome to Shaurya Bharat Officers Hub YouTube channel. आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आज का जो ये सेशन है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और हम इस सेशन के अंदर <clears throat> प्रचंड बैच को शुरू करने वाले हैं। प्रचंड बैच, जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। तो करीब एनडीए के लिए 500 से अधिक सवाल, जिससे बाहर जाने के क्वेश्चंस का कोई चांस नहीं, ठीक है। तो आज इस प्रचंड बैच का हम लोग फर्स्ट सेशन स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका नाम दिया है obsession. Obsession, what is obsession? When passion meets inspiration, obsession is born. एक आयरिश ऑथर जो कि है इवान मैकेना, इन्होंने बहुत अच्छी लाइन कही है, when passion meets inspiration obsession is born. That means क्या है बेटा, पैशन हमारा इंस्पिरेशन बन जाए, दोनों आपस में मैच हो जाए बेटा, यानी कि जो हम करना चाहते हैं एक तरीके से हमें वही प्रेरणा दे, तो एक नई ऑब्सेशन का जन्म होता है। ऑब्सेशन यानी कि सनक भी कह सकता हूँ मैं, ऑब्सेशन यानी किसी एक काम करने को तीव्र इच्छा भी कह सकते हैं। थोड़ा इस चीज़ का ध्यान रखना, आपको पैशनेट होना बिल्कुल पड़ेगा, ऑब्सेस्ड होना बिल्कुल पड़ेगा अगर आप सही तरीके से एनडीए की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो। अपने स्टडी के लिए ऑब्सेस्ड हो जाओ, अपनी पढ़ाई के लिए ऑब्सेस्ड हो जाओ, अपने एग्जाम के लिए ऑब्सेस्ड हो जाओ, मैथ्स के लिए, और ऑब्सेस्ड हो जाओ Shaurya Bharat Officers Hub YouTube channel के लिए, ठीक है। चलिए तो बेटा सेशन स्टार्ट करते हैं। तो आज के हमारे जो मेनली दो चैप्टर्स रहने वाले हैं जिसके क्वेश्चंस मैं आपको करवाऊंगा, वो है पहला तो है कॉम्प्लेक्स नंबर और दूसरा है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं हमारा ये सेशन इस क्वेश्चन के साथ। हाँ जी बेटा, तो फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है कॉम्प्लेक्स नंबर रिलेटेड, जो कि कुछ इस तरीके से है। क्या क्वेश्चन है? A complex number is given by z equals to 1 plus 2 iota upon 1 minus 1 minus iota का होल स्क्वायर आपको दे रखा है। देखो बेटा, ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस आपके लिए बड़ी मेहनत से लेकर आया हूं मैं, जो कि एग्जाम्स में पहले भी आ चुके हैं इस टाइप के, और इस टाइप के एग्जाम्स में आने के चांसेस है। तो प्लीज़ इस सेशन को पूरा सीरियसली लेना। आपके लिए हर थोड़े दिनों बाद ये सेशन यूट्यूब पे आपको मिलता जाएगा बेटा, आपको क्वेश्चंस की तैयारी करवाई जाएगी, ठीक है। तो चलिए बेटा, इसी कड़ी में हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, इसके अंदर एक कॉम्प्लेक्स नंबर, एक सम्मिश्र संख्या दे रखी। क्या दे रखी है? One plus two iota upon one minus one minus iota का स्क्वायर, और पूछा है what is the modulus of z। Modulus यानी कि इसका जो परिमाण है वो क्या होगा, और what is the principal argument of z। जैसा कि बेटा मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया है, जो मैंने शॉर्ट्स के अंदर डिस्कस किया था आपको, कि एनडीए के अंदर आजकल स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन जो है वो ज़्यादा आने लगे, यानी कि एक क्वेश्चन आपको दे रखा है, उसके ऊपर बेस्ड हमारे पास दो क्वेश्चन है। तो मैंने शुरुआत इसी क्वेश्चन के साथ करी है, ठीक है। तो बेटा किस तरीके से काम करना है, हमारे पास z दे रखा है, तो मुझे पहले इस z को सिंप्लीफाइड फॉर्म में लेके आना पड़ेगा। ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, यानी कि कठिन आपको दिख रहा है, तो इसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में लाने के लिए हम लोग क्या करेंगे बेटा, हम लोग लेंगे z equals to, यहाँ है ऊपर वन प्लस टू आयोटा और नीचे मैं इसका होल स्क्वायर ओपन करता हूँ।
वन माइनस आयोटा का होल स्क्वायर क्या होता है बेटा, तो आएगा ए स्क्वायर यानी वन का square plus B square minus iota का, आयोटा का स्क्वायर क्या होगा बेटा, माइनस वन, ए स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर वन और आयोटा का स्क्वायर यानी कि माइनस वन, तो वन माइनस वन, माइनस का क्या होता है बेटा टू ए बी, तो two into one into iota that is two iota, इस तरीके से। तो ये यहाँ पर चला इस तरीके से। अब बेटा यहाँ पर है one plus two iota upon इस माइनस साइन की वजह से अंदर वाला साइन चेंज हो जाएगा, उससे पहले मैं इसको यहाँ वन से माइनस वन कैंसिल कर देता हूँ, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा वन प्लस टू आयोटा, तो ये पूरा कैंसिल हो गया, जेड क्या आया केवल और केवल वन। अब केवल और केवल वन आया, तो इसको अगर मैं कॉम्प्लेक्स नंबर की फॉर्म में लिखना चाहता हूँ तो आप वन प्लस ज़ीरो आयोटा लिख सकते हैं, ठीक है, वन प्लस ज़ीरो आयोटा लिख सकते हैं, जिसके अंदर जो हमारा रियल पार्ट है वो वन है और जो इमेजिनरी पार्ट है वो कितना है ज़ीरो है। तो हमें निकालना है मॉडुलस ऑफ जेड। तो मॉडुलस ऑफ जेड कैसे निकलता है बेटा, उसका फॉर्मूला होता है अंडर रूट के अंदर रियल पार्ट ऑफ जेड का square plus imaginary part of Z का स्क्वायर। तो यहाँ जब मैं इसको कैलकुलेट करूंगा तो बेटा रियल पार्ट का स्क्वायर है वन का स्क्वायर, ये तो ज़ीरो ही है, तो वन का स्क्वायर वन और वन बाहर आएगा। तो हमारे इस पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है, ऑप्शन नंबर सी वन। ठीक है, सिंपल सा था, आपको निकालना था इसका मॉडुलस, हमने कैलकुलेट कर लिया बेटा। अब बारी आ रही है प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट की। थोड़ा प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट क्या होता है उसको यहाँ पर एक बार ध्यान से देखते हैं। तो प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट क्या होता है, अगर मुझे कैलकुलेट करना है तो मैं इस तरीके से बात करूं। यहाँ पर बेटा हमारे पास जो z की इक्वेशन है वो इस फॉर्मेट की है, z की इक्वेशन इस फॉर्मेट की है, और अगर मुझे इसका प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट कैलकुलेट करना है तो बेटा उसके लिए हम जानते हैं कि थीटा की जो वैल्यू होती है वो होती है tan inverse b by a. अब पहली बात तो ये कौन से क्वाड्रेंट में है, ये हमारे पास फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही है ना, वन कॉमा ज़ीरो, देखो वन भी पॉजिटिव है और जो इमेजिनरी पार्ट है जीरो वो भी पॉजिटिव है, तो वन कॉमा ज़ीरो हमारे लिए ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में कैसा होता है, थीटा का मान थीटा ही रहता है, कोई चेंज नहीं होता है। तो यहाँ पर बेटा b की वैल्यू है हमारे पास कितनी, ज़ीरो, जो हमारे पास इमेजिनरी पार्ट है वो है ज़ीरो और रियल पार्ट है वन, तो tan inverse zero by one, tan inverse zero ही होगा। tan इनवर्स ज़ीरो कहाँ पर होता है, tan इनवर्स ज़ीरो होता है बेटा ज़ीरो पर। तो इसके प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट की जो वैल्यू आएगी बेटा वो कितनी आएगी, ज़ीरो आएगी। ठीक है, तो ये पहला क्वेश्चन मैंने देखा। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो हमारा यहाँ पर कुछ इस प्रकार, what is the modulus of the complex number. आपको एक कॉम्प्लेक्स नंबर इस फॉर्मेट का दे रखा है बेटा, ये देखो ध्यान से, iota the power two n plus one और minus iota the power two n minus one, where n belongs to natural numbers, capital N that means natural numbers. तो हमें यहाँ पर ये दे रखा है व्हाट इज द सॉरी पता करना है इसका कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉडुलस क्या होगा। बेटा डायरेक्टली z की वैल्यू नहीं दे रखी, तो बेटा यहाँ डायरेक्टली जब z की वैल्यू नहीं दे रखी है तो यहाँ नेचुरल नंबर से बिलोंग करता है हमारा स्मॉल n। मैं सबसे पहले n इक्वल्स टू वन के लिए कैलकुलेट करता हूँ। मैं सबसे पहले n इक्वल्स टू वन के लिए कैलकुलेट करता हूँ। तो क्या कैलकुलेशन होगी बेटा, आयोटा दी पावर टू इंटू यहाँ जाएगा वन प्लस वन और साथ ही साथ minus iota the power two into one, यहाँ क्या जाएगा माइनस वन। तो ये कितना हो गया बेटा, टू वन ज़ा two plus one that is iota the power three और साथ ही साथ टू वन ज़ा two minus one that is minus iota the power one. ठीक है, अब आप यहाँ इसको कैलकुलेट करोगे बेटा, चलो मैं इसको यहाँ आगे लिख लेता हूँ। तो आयोटा की पावर माइनस को तो बाहर ले लेते हैं, आयोटा की पावर क्या होगा फोर, यानी कि जब मैंने एन की वैल्यू लिखी, एन की वैल्यू कितनी लिखी वन, तो मुझे रिजल्ट क्या मिला minus iota the power four. अब आयोटा की पावर फोर की वैल्यू क्या होती है बेटा, आयोटा की पावर फोर की वैल्यू होती है वन, तो इसका जो रिजल्ट आएगा कितना आएगा माइनस का वन। ठीक है, अब मैं n इक्वल्स टू टू के लिए सपोज यहाँ पर लिखता हूँ, तो यहाँ पर इस बार मैं n की जगह टू डाल रहा हूँ और यहाँ पर वन और यहाँ आएगा बेटा minus iota two into two minus one, तो ये आएगा बेटा कितना आयोटा की पावर टू टू ज़ा फोर, फोर प्लस वन कितना हो गया बेटा फोर प्लस वन फाइव, और माइनस आयोटा की पावर टू टू ज़ा फोर, फोर माइनस वन कितना होगा थ्री, तो ये थ्री होगा तो माइनस बाहर ले लीजिए, फाइव और थ्री कितना हो जाएगा एट, आयोटा दी पावर एट। हम जानते हैं आयोटा की पावर कोई भी फोर का मल्टीपल लगा लो उसकी वैल्यू कितनी होती है हमेशा वन होती है। ठीक है, चलिए बेटा, तो यानी कि इसकी वैल्यू मुझे कितनी मिलने वाली है माइनस वन। अब देखो फर्दर प्रोसेसिंग करेंगे, जब मैं एन की वैल्यू थ्री लूँगा, यहाँ पर इन केस जब मैं एन की वैल्यू क्या लूँगा थ्री लूंगा, तो एन की वैल्यू थ्री लेने पे भी क्या होगा बेटा, यहाँ पर मुझे जो वैल्यू मिलती जाएगी वो वैल्यू किस तरीके से मिलेगी, यहाँ पर आयोटा की पावर फोर मिला, फिर मुझे माइनस आयोटा की पावर एट मिला, फिर मुझे माइनस आयोटा की पावर ट्वेल्व मिलेगा, फिर मुझे माइनस आयोटा की पावर कितना मिलेगा सिक्सटीन मिलेगा। इन जनरल मैं कह सकता हूँ हर बार इसकी वैल्यू क्या आएगी माइनस वन। जब हर बार वैल्यू माइनस वन आएगी तो मुझे इसका मॉडुलस पता करना है, तो माइनस वन है z equals to minus one, क्या मैं इसको ऐसे प्लस आयोटा जीरो लिख सकता हूँ या जीरो आयोटा लिख सकते हैं। ये हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स नंबर हो गया जनरल फॉर्म का। ठीक है, अब हमने इसको चेंज कर दिया तो यहाँ पर मुझे इसका मॉडुलस निकालना है, तो वही है बेटा मॉडुलस ऑफ z हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो वही फिर से रियल पार्ट ऑफ z का होल स्क्वायर यानी कि माइनस वन का square plus zero that will be one. तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर भी क्या रहेगा वन। तो देखो बेटा मॉडुलस और आर्ग्यूमेंट अपने आप में कॉम्प्लेक्स नंबर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये कॉन्सेप्ट हम लोग छोड़ के नहीं जा सकते। यकीन मानिए मॉडुलस और आर्ग्यूमेंट के क्वेश्चन आसान होता है, बस थोड़ा सा घुमा के आपको दिया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है कुछ इस तरीके से, if iota sorry two minus iota root three is a root of the equation. हमारे पास एक इक्वेशन दे रखी है, क्या इक्वेशन है? आप कहेंगे सर ये एक इक्वेशन है हमारे पास x square plus a x plus b equals to zero, और हमें एक रूट इसका दे रखा है बेटा, कितना दे रखा है two minus iota root three. तो मुझे थोड़ी कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। कौन सी प्रॉपर्टी? Complex कॉन्जुगेट प्रॉपर्टी। क्या प्रॉपर्टी होती है कि अगर हमारे पास कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन का एक रूट आपको दे रखा है two minus iota root three, तो जो सेकंड रूट होगा बेटा वो कितना होगा, two plus iota root three होगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब इसमें भी अलग अलग एक्सेप्शंस भी होते हैं, एक्सेप्शंस क्या होंगे वो बिल्कुल मैं आपको Shaurya Bharat App पर जो चैप्टर चलेगा कॉम्प्लेक्स नंबर उसके अंदर की क्लासेस के अंदर बताऊंगा। फिलहाल हम ये देखते हैं बेटा two minus iota root three और two plus iota root three हमारे लिए क्या हो गया, हमारे लिए दोनों रूट्स की वैल्यू आ गई। तो आप लेट कर सकते हैं बेटा ये अल्फा हो गया और ये हमारे लिए क्या हो गया, बीटा। चल तो बेटा अब यहाँ पर अल्फा और बीटा, तो मुझे वैल्यू पता करनी है ए प्लस बी की। तो बेटा हम इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर सम ऑफ रूट्स की अगर बात करते हैं, सम ऑफ रूट्स यानी कि मूलों का योग हम लोग अगर बात करते हैं, तो बेटा यहाँ पर मैं क्या करूँगा, दोनों को ऐड करता हूँ। अल्फा प्लस बीटा जनरली किसके इक्वल होता है, माइनस बी बाय ए के। यहाँ पर माइनस बी की जगह क्या है बेटा, ये ए है, तो यहाँ हो जाएगा माइनस का ए अपॉन में क्या हो जाएगा वन। यहाँ पर हमारे पास ए यानी कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, वन। अच्छा बेटा अब मैं अल्फा और बीटा की वैल्यू रखता हूँ, तो two minus iota root three plus two plus iota root three that will be minus a only. तो बेटा यहाँ से हमारा ये इमेजिनरी पार्ट तो कैंसिल हो गया, तो हमारे पास क्या मिला, two plus two four that is minus a. तो यहाँ पर ए की वैल्यू क्या हो गई बेटा, ए की वैल्यू हो गई माइनस का फोर। ए की वैल्यू में क्या मिली, माइनस का फोर। अब मुझे किसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है, मुझे बी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो जब मैंने ए निकाला सम ऑफ रूट से, तो बेटा मैं बी निकाल सकता हूँ कहाँ से, प्रोडक्ट ऑफ रूट से, क्योंकि यहाँ पर ये लास्ट में कांस्टेंट के रूप में बी दे रखा है। तो देखिए बेटा यहाँ पर हम लोग करते हैं प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। तो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स यानी कि अल्फा बीटा, यानी कि मुझे इन दोनों रूट्स को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। पहले ये देखो a minus b a plus b क्या होता है बेटा, a square minus b square, direct लिख दूँ मैं इसको, ए स्क्वायर यानी कि फोर और माइनस आयोटा रूट थ्री और ये आयोटा रूट थ्री का स्क्वायर करोगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पर इस तरीके से आएगा बेटा टू माइनस आयोटा रूट थ्री, चलो मैं एक बार लिख ही देता हूँ, और two plus iota root three ये किसके इक्वल होगा बेटा, बी के इक्वल होगा, बी बाय वन के। जनरली बात करूँ मैं बी बाय वन के, क्योंकि यहाँ पर हमारा कांस्टेंट है वो क्या है, बी। तो a minus b a plus b a square minus b square, तो बेटा ए का स्क्वायर करोगे तो four minus minus iota root three और उधर है आयोटा रूट थ्री, तो बेटा अब आप बी वाले पोर्शन का स्क्वायर करेंगे तो iota into iota minus one होता है, तो माइनस माइनस ए प्लस हो जाएगा और ये आएगा रूट थ्री का square three that is b. तो बी की वैल्यू क्या आ गई, सेवन। तो ये हमारे लिए ए आ गया कितना, माइनस फोर, और बी आ गया कितना, सेवन। तो जब ए और बी दोनों हमें पता चल गए तो बेटा हम ये कह सकते हैं कि ए और बी में ऐड करेंगे, फोर में सेवन में माइनस फोर ऐड करोगे तो कितना मिलेगा, तो हमारे पास जो ए प्लस बी का रिजल्ट मैं यहाँ लिख देता हूँ, हमारे पास जो बेटा ए प्लस बी का जो रिजल्ट आएगा वो कितना आएगा, seven minus four that will be three. Three हमारा क्या होगा यहाँ पर सही आंसर होगा। इसको हम लोग दूसरे कलर से लिख लेते हैं ताकि आपको अच्छे से विजिबल हो सके बेटा। तो यहाँ पर मैं अगर बात करूँ तो यहाँ पर बेटा a प्लस बी की जो हमारी वैल्यू है किसके इक्वल आएगी, a की वैल्यू माइनस फोर और ये seven that will be three. तो हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहने वाला है, थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, समझ में आई बात। तो बेटा देखते हैं next question, what is the modulus of this. अब बेटा ये 2023 का क्वेश्चन है, 2023 जो यानी कि इस बार आपका जो एग्जाम हुआ था अप्रैल में, उसी का ये क्वेश्चन है और इस तरीके से आपको दे दिया। अब यहाँ पर बेटा आयोटा डायरेक्टली आपको नहीं दिया, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि अंडर रूट के अंदर माइनस थ्री है, तो इसका मतलब ये आयोटा की फॉर्मेट का है। तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पर इसको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। चेंज किस तरीके से करेंगे बेटा, यहाँ पर क्या हम लोग माइनस रूट थ्री की जगह आयोटा रूट थ्री लिख सकता है? बिल्कुल लिख सकता है, क्योंकि आयोटा की वैल्यू क्या होती है under root of minus one. Upon हो जाएगा बेटा टू यहाँ पर, और ये है बेटा माइनस वन बाय टू, और उसकी पावर में कितना दे रखा है टू हंड्रेड, पावर में कितना दिया है टू हंड्रेड, और मुझे इसका क्या निकालना है बेटा, मॉडुलस निकालना है। तो ये आपका रियल पार्ट है, ये आपका इमेजिनरी पार्ट है, तो मॉडुलस निकालना है। सपोज मैं इसको z लेट कर लेता हूँ, हमें कैलकुलेशन करनी है मॉडुलस ऑफ z के लिए। तो मॉडुलस ऑफ z के लिए अगर कैलकुलेशन करनी है तो बेटा अंडर रूट के अंदर मुझे एक बार इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, रूट थ्री बाय टू का स्क्वायर। पहले कुछ भी कर लो, इमेजिनरी पार्ट का कर लो, बाद में रियल का कर लेना। और फिर यहाँ मुझे क्या करना पड़ेगा, वन बाय टू का स्क्वायर। ठीक है, यहाँ पर माइनस वन बाय टू है जनरली, तो मैं माइनस ले लेता हूँ, स्क्वायर करने से ऑलरेडी वो पॉजिटिव हो ही जाए। तो बेटा यहाँ पर मुझे क्या करना है, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री हो जाएगा, टू का स्क्वायर फोर, और ये हो जाएगा वन, और ये क्या हो जाएगा फोर। अच्छा, अब बेटा इसकी पावर जो है टू हंड्रेड लगाना मत भूल, यहाँ पर पावर कितनी चल रही है टू हंड्रेड। अच्छा, पावर टू हंड्रेड चल रही है, तब मैं क्या कर सकता हूँ, अब बेटा मैं एक काम कर सकता हूँ, यहाँ पर थ्री बाय फोर और वन बाय फोर ऐड करो, कितना होगा three plus one four by four that is one. तो यानी कि मॉडुलस ऑफ जेड हमें कितना मिलेगा यहाँ पर one to the power two hundred. ये आपने सॉल्व किया इसको बेटा, three by four plus one by four one हो गया, वन की पावर टू हंड्रेड लगाओगे तो ये वन की पावर टू हंड्रेड कितनी भी लगा लो बेटा, इसका आंसर क्या रहता है वन ही रहता है, इसीलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो यकीन मानिए बेटा कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर एम्पलीट्यूड और मैग्नीट्यूड, या फिर मैं जिसको कहूँ मॉडुलस और मैग्नीट्यूड के जो क्वेश्चन है पक्के आते हैं, जिस जिस टाइप से आते हैं वो सारे टाइप्स मैं आपको यहाँ पर करवा रहा हूँ। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो कि किस तरीके से है। अब देखो बेटा एक मैट्रिक्स दे रखी है ए। अब देखो हमारे लिए सवाल इंपॉर्टेंट कब हो जाता है, अब यहाँ पर कॉन्सेप्ट मुझे कॉम्प्लेक्स नंबर का भी क्लियर होना चाहिए और साथ ही साथ कॉन्सेप्ट मुझे मैट्रिक्स का भी क्लियर होना चाहिए। तो यहाँ पर दो चैप्टर के कॉन्सेप्ट एक साथ यूज हो रहे हैं, तो ऐसा कब जब भी होता है तो हमारे लिए ये चीज़ और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। ठीक है, तो देखो बेटा इसको कैसे सॉल्व करेंगे। हमें किसकी वैल्यू दे रखी है, एक मैट्रिक्स है ए, उसकी वैल्यू हमारे सामने दे रखी है और साथ ही साथ एक कांस्टेंट दे दिया के, उसकी वैल्यू हमारे पास वन अपॉइंट टू आयोटा। और इसके अंदर मुझे पता क्या करना बेटा, के ए की वैल्यू पता करनी है, यानी कि इस मैट्रिक्स से हमें इस कांस्टेंट को मल्टीप्लाई, तो मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन स्केलर क्वांटिटी से कैसे किया जाता है बिल्कुल हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो यहाँ पर बेटा अगर मैं ए इस तरीके से लिखता हूँ जो कि है हमारे पास, चलो ए को तो लिखा हुआ ही है, हम लोग डायरेक्ट के ए लिखते हैं बेटा। तो के की क्या वैल्यू हमारे पास, के की वैल्यू है वन अपॉइंट टू आयोटा और ए मैट्रिक्स को मैं यहाँ पर वापस से शो कर देता हूँ फोर आयोटा माइनस सिक्स, इधर है फोर्टीन आयोटा, इधर है स्टूडेंट्स टेन आयोटा और इधर है सिक्स प्लस फोर आयोटा, इस तरीके से। अब मुझे ये जो वन अपॉइंट टू आयोटा है हर एक एलिमेंट से क्या करना है, मल्टीप्लाई। स्केलर मल्टीप्लिकेशन की एक प्रॉपर्टी होती है, तो यानी कि इस वन अपॉइंट टू आयोटा का मैं हर एक एलिमेंट से मल्टीप्लाई करूंगा, या इन द सेंस मैं अगर ऐसा कहूँ बेटा हर एक एलिमेंट में टू आयोटा का डिवाइड करूंगा तो एक ही बात है। तो ये जब किस तरीके से होगा, ये इस तरीके से होगा four iota minus six upon two iota, एक मैट्रिक्स का जो ए वन वन एलिमेंट है वो कुछ इस तरीके से हो गया। साथ ही साथ टेन आयोटा अपॉन कितना हो जाएगा टू आयोटा, इधर हो जाएगा बेटा फोर्टीन आयोटा अपॉन कितना हो जाएगा टू आयोटा, और साथ में लास्ट में है six plus four iota upon में क्या हो जाएगा टू आयोटा। अब अगर सिंप्लीफाई करें तो ये जो दो एलिमेंट है हमारे पास, कौन कौन से बेटा, एक तो ये वाला एलिमेंट और एक ये वाला एलिमेंट, ये जो दोनों एलिमेंट है हमारे पास सीधा सीधा आंसर दे रहे हैं कि यहाँ पर मैं आयोटा से आयोटा को कैंसिल कर सकता हूँ। ठीक है, आयोटा से आयोटा कैंसिल हो गया तो टेन बाई टू कितना होता है फाइव, यानी कि यहाँ ए वन टू एलिमेंट तो कितना आएगा फाइव, दैट मीन्स ये ऑप्शन तो मेरे लिए क्या हो गया रिजेक्ट हो गया, यहाँ सेवन तो आ ही नहीं सकता। और यहाँ पर कितना आएगा, फिर से आयोटा से आयोटा कैंसिल करोगे फोर्टीन बाई टू, यहाँ कितना आएगा सेवन, यहाँ सेवन आएगा, चलिए वो सभी के अंदर है। ठीक है, तो अब मैं तय करता हूँ इन दोनों की वैल्यूज़ क्या होगी। चलो बेटा इन दोनों को सॉल्व करने के लिए हम लोग किस तरीके से काम करेंगे, चलिए एक ब्लैंक स्लाइड ले लेते हैं बेटा, हम लोग एक ब्लैंक स्लाइड ले लेते हैं यहाँ पर। देखो स्टूडेंट्स यहाँ पर यह है four iota minus six upon two iota, तो ये यहाँ पर लिखते हैं हम लोग four iota minus six upon two iota. ये हमारा एलिमेंट ए वन वन को ही सॉल्व करता हूँ मैं पहले, four iota minus six upon two iota. अब बेटा यहाँ से ऊपर वाले जो हमारे पास एलिमेंट्स लिख रखे हैं वहाँ से क्या हम टू आयोटा कॉमन ले सकते हैं? बिल्कुल कॉमन ले सकते हैं। तो जब मैं टू आयोटा कॉमन लूंगा तो मुझे क्या चीज़ देखने को मिलेगी, टू आयोटा सपोज मैंने कॉमन ले लिया तो यहाँ क्या रहा बेटा, यहाँ रहेगा केवल और केवल टू माइनस यहाँ क्या रहेगा बेटा थ्री अपॉन आयोटा, क्योंकि जब मैं यहाँ से आयोटा है ही नहीं कॉमन लूँगा तो टू की वजह से सिक्स का तो रह गया थ्री और आयोटा कहाँ चला गया डिवाइड में, और यहाँ नीचे क्या है टू आयोटा, टू आयोटा से टू आयोटा कैंसिल। हम जानते हैं बेटा कि हमारे पास वन अपॉन आयोटा की वैल्यू कितनी होती है, वन अपॉन आयोटा होता है माइनस का आयोटा। बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, उसके लिए आपको Shaurya Bharat App डाउनलोड करके वहाँ से स्टडी करनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए तो बेटा यहाँ टू माइनस अब three upon iota, three upon iota को मैं डायरेक्टली ऐसे लिख सकता हूँ बेटा थ्री और इसकी वैल्यू क्या होती है माइनस का आयोटा, तो ये हो गया टू प्लस थ्री आयोटा, यानी कि जो ए वन वन एलिमेंट है उसकी वैल्यू क्या आगे टू प्लस थ्री आयोटा। तो एक बार फिर से ऑप्शन की तरफ मूव करते हैं, आगे कैलकुलेट करने की हम लोग वो भी देखेंगे। तो इसका मतलब ये ऑप्शन हमारा क्या हो गया, गलत हो गया, क्योंकि हमारे पास टू प्लस थ्री आयोटा आना चाहिए, तो हमारे पास ऑप्शन कौन से बचे बेटा, ऑप्शन नंबर ए और डी बचे, ठीक है। देखिए बेटा नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं ए टू टू एलिमेंट के लिए, जो कि है six plus four iota upon two iota. देखते हैं यहाँ पर एक किस तरीके से होगा। अब बात करते हैं बेटा यहाँ पर ए टू टू एलिमेंट के लिए, तो जो कि है six plus four iota upon में क्या होगा टू आयोटा। तो यहाँ से हमें क्या करना बेटा, टू आयोटा फिर से कॉमन ले लो, टू आयोटा कॉमन लोगे तो यहाँ से बेटा रहेगा वापस थ्री अपॉन आयोटा प्लस का क्या रहेगा टू, और यहाँ नीचे टू आयोटा, टू आयोटा से two iota cancel, one upon iota three, one upon iota की वैल्यू माइनस आयोटा होती है तो ये हो जाएगा माइनस का थ्री आयोटा और प्लस का क्या हो जाएगा टू, यानी कि इसको मैं ऐसे कह सकता हूँ टू माइनस थ्री आयोटा, यानी कि जो हमारा ए टू टू एलिमेंट है वो कितना रहेगा टू माइनस थ्री आयोटा, तो वो किस में है, वो हमारा इसके अंदर है two minus three iota, that is option number A हमारा क्या होगा करेक्ट। तो इतनी सारी चीज़ें करने के बाद हमें हमारा आंसर मिलता है तो एक अलग ही खुशी होती है, ठीक है। आप भी फील करेंगे बेटा खुद अपने हिसाब से जब आंसर निकालेंगे। देखो बेटा कोई चीज़ होती है, मैं आपको क्लियर बताता हूँ। एक वो बात होती है कि मैंने कोई नया क्वेश्चन देखा कहीं से और मुझे समझ नहीं आया तो मैंने कहीं से कॉपी कर लिया या फिर उसको कहीं से देख लिया और फिर मैंने उसको दिमाग में सेट कर लिया, तो वो क्वेश्चन आपके भूलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। लेकिन अगर कोई ऐसा क्वेश्चन जो कि मैंने खुद दिमाग लगा के सॉल्व किया और उसका आंसर सही आया तो डेफिनेटली वो आपको कभी भी मिस नहीं होगा, कभी भी आप लोग नहीं भूलेंगे, ठीक है। पर्सनल एक्सपीरियंस है, फील करके देख लेना आप लोग। चलो देखते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर मुझे z की वैल्यू दे रखी है, z की वैल्यू क्या है one plus two iota upon two minus iota minus two minus iota upon one plus two iota. अब ये एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म में है, फिर से मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको मुझे चेंज करना पड़ेगा किसमें, सिंप्लीफाइड फॉर्म में। सिंप्लीफाइड फॉर्म में चेंज कैसे होगा बेटा, यहाँ पर मैं इसको एलसीएम लेके सॉर्ट आउट करने की कोशिश करता हूँ। देखिए बेटा यहाँ पर हम लोग क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे। एलसीएम लेंगे तो z के लिए हमारे पास जो एलसीएम आएगा वो आएगा टू माइनस आयोटा और इधर आएगा वन प्लस टू आयोटा।
तो टू माइनस आयोटा से टू माइनस आयोटा कैंसिल, बचेगा क्या वन प्लस टू आयोटा। किससे मल्टीप्लाई करना है, वन प्लस टू आयोटा से, तो ऊपर हो जाएगा वन प्लस टू आयोटा का होल स्क्वायर। नेक्स्ट बीच में माइनस साइन है, वन प्लस टू आयोटा से one plus two iota cancel, बचा टू माइनस आयोटा, तो मुझे टू माइनस आयोटा का भी क्या करना है, होल स्क्वायर। सिंप्लीफाई कर रहे हैं देखो, फिर वैल्यू निकालनी है आपको इस चीज़ की, z square plus z z bar. देखते हैं कैसे निकालें। तो बेटा इसको नीचे हम लोग ज़रा मल्टीप्लाई करवाते हैं, मल्टीप्लाई कराते हैं तो बेटा टू वन ज़ा हो जाएगा टू, और टू इंटू टू आयोटा ये हो जाएगा हमारे पास फोर आयोटा। फिर होगा बेटा माइनस का आयोटा, और यहाँ पर माइनस आंसर आएगा लेकिन iota into iota minus one हो जाएगा, तो ये प्लस हो जाएगा। यहाँ पर कितना होगा बेटा हमारे पास प्लस का हो जाएगा टू। मल्टीप्लाई किया मैंने बेसिक। अच्छा उसके बाद देखते हैं बेटा यहाँ पर इसका होल स्क्वायर खोलते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर पहला आएगा ए स्क्वायर यानी कि वन, टू आयोटा का होल स्क्वायर खोलोगे तो आएगा माइनस का फोर, क्योंकि iota square will be minus one, और फिर प्लस में हम लोग करेंगे two into two four iota, that is यहाँ पर इस तरीके से। फिर यहाँ है माइनस। अब बेटा स्टेप बाय स्टेप करते हैं, बिल्कुल यहाँ ध्यान से देखते रहना किस तरीके से हम लोग कर रहे हैं। तो टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर माइनस आयोटा का स्क्वायर क्या होता है minus one, that will be here, और यहाँ पर बेटा क्या होगा माइनस का टू टू ज़ा फोर आयोटा, तो यहाँ पर मैंने फोर आयोटा लिख दिया। अब बेटा सॉल्व करते हैं, तो यहाँ बेटा वन माइनस फोर कितना हो जाएगा minus three plus four iota, और ये कितना होगा बेटा फोर माइनस वन थ्री, लेकिन बाहर माइनस साइन है तो ये हो जाएगा माइनस का थ्री, और ये माइनस का फोर आयोटा बाहर आएगा तो किसका हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा प्लस का फोर आयोटा, है ना, प्लस का फोर आयोटा। अच्छा नीचे क्या है बेटा, नीचे हमारा plus two plus two that is four, और यहाँ पर फोर माइनस आयोटा कितना हो जाएगा थ्री आयोटा, इस तरीके से। अब आगे इसको फर्दर सॉल्व करते हैं, तो फर्दर सॉल्व करते हैं तो बेटा ये माइनस थ्री और माइनस थ्री कितना हो गया माइनस का सिक्स, और four iota plus four iota कितना हुआ that will be eight iota, और यहाँ पर बेटा फोर प्लस थ्री आयोटा मैंने इस तरीके से कैलकुलेशन करी। क्या अभी भी ये सिंप्लीफाइड वर्जन में है? नहीं, अभी भी मुझे क्या करना है, इसका एक बार रैशनलाइजेशन करके फिर आगे इसको फर्दर प्रोसेस करना है। तो उसके लिए मुझे किसका मल्टीप्लाई करवाना पड़ेगा, फोर माइनस थ्री आयोटा से, और यहाँ भी फोर माइनस थ्री आयोटा से। तो मल्टीप्लाई करवाते हैं। देखो बेटा नीचे तो a plus b a minus b हमेशा क्या होता है a square minus b square, तो फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, और ये प्लस बन जाएगा थ्री का स्क्वायर होगा नाइन, तो नीचे तो मुझे मिलेगा sixteen plus nine that will be twenty five. ऊपर क्या होता है देखो बेटा, सिक्स को मैं फोर से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आएगा ट्वेंटी फोर, सिक्स को माइनस थ्री आयोटा से करोगे तो छः इंटू तीन अठारह, तो अठारह आएगा किसका माइनस का एटीन आयोटा। साथ ही साथ अब बेटा यहाँ एट आयोटा को फोर से करोगे तो बेटा आएगा यहाँ पर हमारे पास आ, प्लस का कितना हो जाएगा बेटा, प्लस का हो जाएगा हमारे पास Eight into four that is thirty two iota, ठीक है। अच्छा एक बार वापस से इसको चेक कर लेते हैं, माइनस सिक्स, अच्छा ये माइनस सिक्स है, सॉरी, देखो यहाँ ध्यान से ज़रा इसको वापस करते हैं, हल्की सी चूक और आपका काम खत्म। माइनस सिक्स को फोर से करोगे तो बेटा आएगा माइनस का ट्वेंटी फोर, तो माइनस सिक्स को माइनस थ्री आयोटा से करोगे तो ये आ जाएगा प्लस का एटीन आयोटा। फिर हम लोग एट आयोटा को फोर से करेंगे, एट फोर ज़ा थर्टी टू प्लस का थर्टी टू आयोटा, और बेटा एट आयोटा को माइनस थ्री आयोटा से करोगे एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, लेकिन साइन आएगा कौन सा, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि एक नेगेटिव साइन तो प्लस माइनस वाला और एक नेगेटिव साइन आयोटा के स्क्वायर वाला, that means हमें क्या मिलेगा, प्लस का ट्वेंटी फोर मिलेगा। तो इतनी कैलकुलेशन करी मैंने, तो इस कैलकुलेशन से रिजल्ट क्या निकला, तो रिजल्ट क्या निकला बेटा आप देख सकते हो, माइनस का ट्वेंटी फोर से प्लस का ट्वेंटी फोर कैंसिल हो गया, तो यहाँ कितना रहा eighteen iota plus thirty two iota that is fifty iota, और अपॉन में क्या बेटा sixteen plus nine that is twenty five. तो इतनी कैलकुलेशन करने के बाद मुझे जो रिजल्ट मिला z का क्या मिला, z का जो बेटा रिजल्ट मिला वो कुछ इस तरीके से मिला, fifty iota upon twenty five that will be fifty cut हो जाएगा यहाँ पर टू आयोटा, तो z की वैल्यू के आगे टू आयोटा। तो बड़ा कैलकुलेटिव क्वेश्चन था, है ना, कैलकुलेटिव क्वेश्चन था। तो इसको यहाँ पर z की वैल्यू मिल गई। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मुझे जो वैल्यू फाइंड करनी है z square plus z z bar, z square plus z z bar मुझे पता कर, z बार यानी कि उसका कॉन्जुगेट। तो बेटा यहाँ पर z square करोगे तो टू आयोटा का मुझे करना है स्क्वायर प्लस z, z क्या है बेटा, z है टू आयोटा, और इसका जो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट होगा वो क्या होगा, माइनस का टू आयोटा। अब बेटा यहाँ पर टू आयोटा का स्क्वायर करते हैं, टू टू ज़ा फोर, तो ये होगा माइनस फोर। अब बेटा यहाँ देखो iota into iota that will be minus one, minus minus क्या हो जाएगा प्लस, तो यहाँ पर प्लस ही आएगा, टू टू ज़ा क्या हो जाएगा four, minus four plus four that is zero, यानी कि ऑप्शन नंबर ए मेरा क्या है सही आंसर, ठीक है। तो इस तरीके से बेटा हमने एक क्वेश्चन किया, थोड़ा कैलकुलेटिव था लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इस टाइप के क्वेश्चंस करेंगे तो पक्का कॉम्प्लेक्स नंबर के क्वेश्चन गलत नहीं होंगे, ठीक है। देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में देखते हैं। Find the value of this where n is not a multiple of three, n किसी थ्री का मल्टीपल नहीं है। तो जनरली अगर मुझे क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी, है ना, देखो बेटा आपको ये चीज़ देखते ही समझ में आनी चाहिए कि मैं यहाँ बात करूंगा क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी की, यानी कि हिंदी के अंदर अगर आप बात करो तो उसको कहेंगे हम लोग इकाई के घनमूल। तो वो क्या होता है बेटा, इसके अंदर जो हमारे पास जनरली कुछ कंडीशन देखने को मिलती है, ये जो वैल्यू है minus one plus iota root three upon two, ये वैल्यू बराबर होती है ओमेगा की, और जो minus one minus iota root three upon two ये वैल्यू आपकी इक्वल होती है ओमेगा स्क्वायर। और उसके अंदर रिजल्ट क्या होता है बेटा, one plus omega plus omega square की वैल्यू किसके इक्वल होती है ज़ीरो के, और साथ ही साथ ओमेगा क्यूब की वैल्यू होती है वन। ये दो इंपॉर्टेंट रिजल्ट है आपके क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी के मोस्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट।
ठीक है, चलो बेटा, तो यहाँ पर जब मैं इसको आगे सॉल्व करता हूँ तो बेटा मुझे पता चला कि ये तो ओमेगा ही है और यहाँ क्या है, ये ओमेगा स्क्वायर है। तो जनरली हमारे पास क्या देखने को मिलेगा, तो मैं इसको डायरेक्टली यहाँ से ओमेगा की पावर कितना लिख सकता हूँ, एन, और यहाँ पर बेटा क्या लिख सकता हूँ, ओमेगा स्क्वायर की पावर हम लोग क्या लिख सकते हैं, एन। तो ये क्या हो गया, ओमेगा की पावर एन प्लस ओमेगा की पावर टू एन। देखो अब मुझे क्या दिया बेटा, यहाँ पर एन जो है थ्री का मल्टीपल नहीं है, तो थ्री का मल्टीपल नहीं है तो मैं इसको वन लेके देखता हूँ। मैं वन लेके देखूंगा when we are putting n equals to one, three का मल्टीपल नहीं है, कोई बात नहीं, वन ले लो। तो ओमेगा की पावर वन प्लस ओमेगा की पावर टू। अब देखो बेटा ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू होती है हमारे पास, वन को उधर भेजेंगे तो माइनस वन के बराबर, तो इसकी वैल्यू क्या आ रही है, माइनस वन। अब अगर मैं एन की वैल्यू दो रखता हूँ, दो रखेंगे तो ओमेगा की पावर स्क्वायर और यहाँ आएगा ओमेगा की पावर फोर। ओमेगा की पावर फोर क्या होता है, ओमेगा की पावर फोर को आप ऐसे लिख सकते हैं बेटा, ओमेगा थ्री इंटू ओमेगा। तो ये ओमेगा थ्री की वैल्यू वन होती है, मैंने कॉन्सेप्ट बताया था आपको, ठीक है, डिटेल में हम लोग ऐप पर देखेंगे। अच्छा, तो ये ओमेगा स्क्वायर और ये हो गया बेटा वापस से ओमेगा, तो ये किसके बराबर होता है, फिर से माइनस वन, यानी कि थ्री के अलावा अगर आप कोई भी वैल्यू रख लेते हो यहाँ पर तो हमारे पास रिजल्ट कितना निकल के आता है, माइनस वन। तो that will be B option और करेक्ट, ठीक है, B option will be और करेक्ट आंसर, ठीक है। तो माइनस वन हमारा इस क्वेश्चन का आंसर था, ठीक है बेटा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आपके पास z equals to x plus iota y इस फॉर्मेट का दे रखा है, one by root two minus iota by root two, उसकी पावर में क्या है माइनस ट्वेंटी फाइव। सॉल्व करते हैं बेटा। अब देखो इसको सॉल्व करने के लिए मुझे इसको थोड़ा सा ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा। क्या ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा ध्यान से देखना। मुझे वैल्यू पता करनी है z minus root two upon z minus iota root two. आपके पास ये गिवन इक्वेशन है और इसके एम्पलीट्यूड की वैल्यू पता करनी है, इसकी वैल्यू भी नहीं, मुझे इसके एम्पलीट्यूड यानी कि जो theta equals to tan inverse b by a है उसकी वैल्यू पता करनी। तो देखते हैं बेटा क्या रहेगी। चलिए तो यहाँ पर मैं शुरुआत करता हूँ। क्या आप इस वन बाय रूट टू को कॉस पाई बाय फोर लिख सकते हैं? या तो अगर आइलर्स में अगर यहाँ पर थ्योरम लगा के आपको इसको सॉल्व करनी चाहता हूँ तो बेटा हम लोग वन बाय रूट टू को जनरली क्या लिख सकते हैं, कॉस पाई बाय फोर, और साथ ही साथ उधर भी वन बाय रूट टू, क्या मैं उसको साइन पाई बाय फोर लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ, क्योंकि कॉस पाई बाय फोर और साइन पाई बाय फोर दोनों की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, सॉरी वन बाय रूट टू होती है। तो माइनस आयोटा ये कितना हो जाएगा बेटा, साइन पाई बाय फोर, और उसकी पावर में क्या चल रहा है, माइनस का ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब हमारे पास एक बाइनोमियल थ्योरम का कॉन्सेप्ट होता है कि बेटा ये जो पावर है हम लोग डायरेक्टली इसके अंदर इंसर्ट करवा सकते हैं। तो इसके अंदर जब हम लोग इंसर्ट करेंगे तो बेटा ये माइनस वाली पावर है, यहाँ पर भी बीच में माइनस है, तो जनरली हमारे पास जो टर्म बनेगी वो कुछ इस तरीके की बनेगी। यहाँ पर हो जाएगा कॉस, ये हो जाएगा बेटा ट्वेंटी फाइव अंदर आ जाएगा पाई बाई फोर, ठीक है, और साथ ही साथ माइनस है इस वजह से ये प्लस में चेंज हो जाएगा और यहाँ रहेगा आयोटा साइन, ये भी कितना हो जाएगा twenty five pi by four इस तरीके से।
ठीक है। तो ये जनरल आपके आयलर थ्योरम का कॉन्सेप्ट है। तो कॉन्सेप्ट हम लोग क्लियर करेंगे चैप्टर के दौरान। तो यहाँ पर हमने क्या किया, इस पावर को अंदर ले लिया, तो ये रिजल्ट मेरे को मिला। अब बेटा मेरे पास 25 पाई बाय फोर की वैल्यू नहीं है, तो इसको हम तोड़ सकते हैं। इसको तोड़ेंगे, ब्रेक कैसे करेंगे बेटा? ब्रेक करने के लिए मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर और यस सिक्स पाई प्लस मैं क्या लिख सकता हूँ पाई बाय फोर, छः चौके चौबीस, चौबीस और एक कितना हो गया पच्चीस, इस तरीके से। यहाँ ब्रैकेट ये छोटा वाला ले लेते हैं हम लोग, यहाँ रहेगा करीब सिक्स पाई प्लस यहाँ क्या लिखेंगे pi by four plus iota, sine वाले में भी यही काम करता है बेटा, सिक्स पाई प्लस यहाँ पर क्या रहेगा पाई बाई फोर, इस तरीके से। अच्छा बेटा, तो six pi plus pi by four, six pi कौन से एक्सेस पर लाई करेगा? देखो हमारे पास ये एक्सेस होती है जो कि इस तरीके से मैं आपको शो करता हूँ। तो यहाँ पाई यहाँ आएगा, टू पाई यहाँ आएगा, थ्री पाई इधर आएगा, फोर पाई इधर आएगा, फाइव पाई वापस से इधर आएगा, सिक्स पाई यहाँ आएगा। यानी कि सिक्स पाई वाली कौन सी हमारे पास एक्सेस होगी, X axis. Six pi plus theta कौन से क्वाड्रेंट में जाएगा, इसमें यहाँ पर ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाएगा। फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर क्या होता है, सारे एंगल्स पॉजिटिव होते हैं। तो इसको मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ, चेंज भी नहीं करना पड़ेगा मुझे। ये हो गया मेरे पास क्या, केवल और केवल cos pi by four plus यहाँ क्या हो गया बेटा आयोटा साइन, और ये हो गया pi by four, that is it. अब cos पाई बाय फोर की वैल्यू क्या होती है, cos पाई बाय फोर होता है बेटा वन बाय रूट टू, फिर से रख लेते हैं, और plus iota sine pi by four, that is भी हमारे पास जो वैल्यू आएगी कितनी आएगी, वन बाय रूट टू, इस तरीके से, ठीक है। अच्छा, छोटा सा कॉन्सेप्ट हम लोग यहाँ पर चूक रहे हैं, एक बार देखो बेटा ध्यान से क्या हो रहा है कि हाँ यहाँ पर minus twenty five, minus twenty five है, तो जनरली कॉस के अंदर जो माइनस वाली साइन होगी, यहाँ क्या फील हुआ है देखो, यहाँ कॉन्सेप्ट क्या लगा है बेटा, कॉन्सेप्ट ये लगा है कॉस ऑफ माइनस थीटा क्या होता है बेटा, कॉस थीटा ही होता है, क्योंकि ये साइन को एब्जॉर्ब कर लेता है, और साइन ऑफ माइनस थीटा ये क्या होता है बेटा, ये साइन थीटा ही होता है। जनरली अगर और डीप में जाऊँ तो मैं इस तरीके से बात करूँगा। इसीलिए क्या हुआ बेटा, यहाँ का माइनस तो हो गया एब्जॉर्ब, और ये माइनस से माइनस, ये sine iota, iota sine twenty five by four, ये माइनस मैंने माइनस माइनस प्लस क्यों किया, क्योंकि साइन अपने आप में यहाँ पर माइनस साइन थीटा होता है, तो माइनस साइन लेके आता है, तो यहाँ इसीलिए माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया। तो यानी कि डीप के अंदर गए तो और मैंने आपको डिटेल के अंदर कॉन्सेप्ट बता दिया। तो यहाँ अब क्या होगा बेटा, यहाँ देखो इसका रूट टू एलसीएम लेंगे तो z की जो वैल्यू आएगी वो आएगी one plus iota upon root two. तो इतनी मेहनत के बाद, इतनी जद्दोजहद के बाद हमें x सॉरी z की वैल्यू मिली। अब मुझे क्या करना है बेटा, यहाँ पर इसका एम्पलीट्यूड निकालना है इस वाले एक्सप्रेशन का, तो z minus root two upon z minus iota root two.
Z minus root two upon z minus iota root two, जहाँ पर हमारे पास z की क्या वैल्यू है बेटा, जहाँ पर where you have to put z equals to कितना आया था हमारा one plus iota upon root two, one plus iota upon में क्या है रूट टू, यहाँ पुट करते हैं। तो देखो पुट करेंगे तो बेटा ये आएगा one plus iota upon root two minus यहाँ रहेगा रूट टू, और यहाँ पर one plus iota upon root two, इधर क्या रहेगा बेटा माइनस का आयोटा रूट टू, तो रूट टू तो उससे मल्टीप्लाई होकर नीचे से कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या आएगा बेटा one plus iota, root two को रूट टू से करोगे तो ये आएगा माइनस का टू, ठीक है। अच्छा अब यहाँ नीचे भी आएगा वन प्लस आयोटा, और बेटा रूट टू को रूट टू से करोगे तो क्या मिलेगा माइनस का टू आयोटा, that is यहाँ पर ये इस तरीके से आया हमारे पास। तो ऊपर मेरे पास एक्सप्रेशन क्या बन रहा है बेटा one minus two that is minus one plus iota, और नीचे क्या बन रहा है बेटा वन, ये कितना हो गया बेटा माइनस का आयोटा, ठीक है, यही बना हमारे पास। हाँ यहाँ पर हम लोग एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, रूट टू माइनस आयोटा, तो ये टू टू ज़ा फोर, और root two into root two two रहेगा और यहाँ माइनस आयोटा रहेगा, ठीक है। चलो अब देखो बेटा ऊपर वाले एक्सप्रेशन में से अगर मैं यहाँ पर माइनस साइन कॉमन ले लेता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा वन माइनस आयोटा, और नीचे क्या है बेटा वन माइनस आयोटा, तो यहाँ पर वन माइनस आयोटा से वन माइनस आयोटा कैंसिल हो गया, बचा क्या केवल और केवल माइनस का वन। जब केवल और केवल माइनस का वन बचा तो आप इसको इस एक्सप्रेशन को इस तरीके से लिख सकते हैं बेटा minus one plus iota into zero. ये मैंने इस फॉर्मेट में लिख दिया ताकि मुझे इसका एम्पलीट्यूड सॉरी मैग्नीट्यूड जो निकालना है वो निकालना है इस तरीके से। थीटा क्या होता है tan inverse b by a, tan inverse b by a. बेटा यहाँ बी की वैल्यू हम लोग एक बार सारा पॉजिटिव लेके चलते हैं। पहले देखो क्वाड्रेंट कौन सा है, एक्स हमारे पास नेगेटिव है, एक्स नेगेटिव है और वाई पॉजिटिव, तो सेकंड क्वाड्रेंट होगा। सेकंड क्वाड्रेंट में हमारा जो भी आंसर आता है वो आता है बेटा पाई माइनस थीटा। तो पहले थीटा देखते हैं कितना आएगा। तो यहाँ थीटा की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो हमारे लिए tan इनवर्स यहाँ पर क्या हो जाएगा b by a, that is यहाँ हो जाएगा बेटा b की value zero upon minus one, that will be tan inverse zero, यानी कि आएगा जीरो। क्या ये जीरो मेरा आंसर होगा? देखो ऑप्शन में जीरो भी दे रखा आपको उलझाने के लिए दे रखा है क्या? चलो जीरो दे ही नहीं रखा, और ये अच्छी बात है। तो फिर यहाँ पर क्या जीरो तो मेरा आंसर है नहीं, तो मेरा सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर पाई माइनस थीटा आंसर होता है, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा pi minus zero that is pi. तो हमारे यहाँ पर ये सॉरी यहाँ पर ये जो इस क्वेश्चन का जो आंसर आया क्या आएगा बेटा ऑप्शन नंबर ए पाई, ठीक है। तो बेटा ये थे हमारे chapter complex number related question. तो मैंने आपको कुछ ऐसे क्वेश्चंस करवाने की कोशिश करी जिसके अंदर बेटा हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिले, ठीक है, इस वैरायटी के क्वेश्चन ज़्यादा देखे गए, ठीक है। चलिए तो बेटा हमारे पास नेक्स्ट जो स्लाइड है कुछ इस तरीके की है, मिशन ज्योति।
Lightening the path to women's empowerment. तो बेटा जनरली अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो हो क्या रहा है, शौर्य भारत जो defence exams learning app है वहाँ पर सभी गर्ल्स कैंडिडेट के लिए NDA और सीडीएस की जो कोचिंग है बिल्कुल और बिल्कुल फ्री कर दी है, बिल्कुल और बिल्कुल फ्री। बेटा आपके अगर कोई कज़न है, कोई फ्रेंड है, जो भी है, या आप खुद भी देख रहे हैं बेटा, तो प्लीज़ आप उनको ये चीज़ ज़रूर बताएं या खुद भी इस तरीके का नोटिस करके रखें कि शौर्य भारत आपके लिए ऐप पर ऑनलाइन कोर्स कंप्लीटली फ्री लेकर आया है, ज़ीरो कॉस्ट। ठीक है, तो बिल्कुल मिशन ज्योति वुमेन एम्पावरमेंट के लिए ही बनाया गया है। NDA के अंदर गर्ल्स की एंट्री भी हो गई, आप सभी को तो पता ही है। तो बिल्कुल ऐप डाउनलोड करें और इसको यहाँ पर NDA की तैयारी करें दमदार। देखो बेटा नेक्स्ट हम लोग कुछ क्वेश्चंस लेते हैं जो कि है हमारे पास quadratic equations के। तो उस quadratic equations के अंदर हम ये क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस तरीके से, if alpha and beta are the roots of the equation three x square plus two x plus one. Alpha और बीटा हमारे दो रूट्स दिए हैं, मुझे किसकी वैल्यू पता करनी है, alpha plus beta inverse and beta plus alpha inverse, मुझे उसकी वैल्यू पता करनी है। तो बेटा अगर मेरे पास एक इक्वेशन दे रखी है three x square plus two x plus one equals to zero, तो अल्फा प्लस बीटा किसके इक्वल होगा, वो होता है minus b by a, that will be equal to minus two by three. Next हम बात करते हैं बेटा, अगर मैं अल्फा बीटा यानी प्रोडक्ट ऑफ रूट्स के बारे में बात करूँ, इसको इक्वेशन नंबर वन दे दो, ये हो जाएगा one by three, equation number two. अब हमें वैल्यू किसकी पता करनी है, इसकी इसकी वैल्यू भी नहीं पता करनी, हमें क्या पता करना है, ऐसा इक्वेशन जिसके ये दोनों क्या है, रूट्स है। तो जनरल इक्वेशन का फॉर्मेट क्या होता है बेटा, जनरल कोई भी इक्वेशन होती है उसको इस फॉर्म में लिखा जाता है x square minus alpha plus beta x plus का क्या होता है alpha beta that will be zero. तो ये जनरल इक्वेशन होती है जिसके अंदर मुझे यहाँ पर क्या होता है बेटा, सम ऑफ रूट्स, और यहाँ क्या होता है प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। तो अगर मैं इन दोनों का सम और इन दोनों का प्रोडक्ट पता कर लूँ तो वो वैल्यू मैं यहाँ पर रख के इसका क्या कर सकता हूँ, आंसर निकाल सकता हूँ। ठीक है, देखो बेटा तो किस तरीके से हमें काम करना होगा। हमारे पास रूट्स दे रखे हैं, ये कौन से, एक तो है अल्फा प्लस बीटा इनवर्स, मैं यहाँ पर सम निकालता हूँ इनका। तो बेटा सम निकालोगे तो आप ऐसे करोगे सर अल्फा, इसको आप ऐसे लिख सकते हो alpha upon sorry one upon beta, और यहाँ पर क्या लिख सकते हैं बेटा, प्लस करूँगा मैं यहाँ पर बीटा प्लस क्या करूँगा वन अपॉन अल्फा। तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं अल्फा प्लस बीटा ये पास में ले लो, और यहाँ पर वन अपॉन बीटा प्लस क्या कर सकते हैं वन अपॉन अल्फा। अब बेटा यहाँ अल्फा प्लस बीटा तो है ही, चलो इसको यहाँ आगे करते हैं। यहाँ अल्फा प्लस बीटा तो है ही, इसको मैं नहीं छेड़ता हूँ, और यहाँ पर मैं एलसीएम लेता हूँ। एलसीएम कितना आएगा अल्फा बीटा, और ऊपर क्या मिलेगा एक बार अल्फा एक बार बीटा। तो मेरे पास अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू भी है, ये भी अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा तीनों की वैल्यूज है। मैं यहाँ पर पुट करता हूँ, मुझे सम ऑफ रूट्स मिल जाएगा ईजीली।
ठीक है, अल्फा प्लस बीटा कितना था इक्वेशन नंबर वन से माइनस टू बाय थ्री, फिर मैं यहाँ पर ऊपर माइनस टू बाय थ्री लिखूंगा और अल्फा बीटा की वैल्यू क्या है वन बाय थ्री। तो देखो आप बेटा थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, ये क्या बचा माइनस टू बाय थ्री और यहाँ पर क्या बेटा माइनस का two, that is two three ज़ा सिक्स माइनस टू ये हो जाएगा माइनस का एट बाय थ्री। तो सम ऑफ रूट्स कितना आया इस इक्वेशन के लिए माइनस का एट बाय थ्री। अच्छा माइनस का एट बाय थ्री आया। अब बात करते हैं प्रोडक्ट ऑफ रूट्स के लिए। तो यहाँ पर मैं अगर प्रोडक्ट की बात करता हूँ तो बेटा जो प्रोडक्ट होगा हमारे लिए, यानी कि मैं इन दोनों रूट्स का मल्टीप्लाई करता हूँ, किसका, alpha plus one by beta और बीटा प्लस क्या करूँगा वन बाई अल्फा। यही चीज़, ये हमारे पास दो दो रूट्स है, alpha plus one by beta और beta plus one by alpha, इन दोनों का क्या कर रहे हैं हम लोग मल्टीप्लाई करवाते हैं। इन दोनों का मल्टीप्लाई करवाते हैं तो बेटा क्या मिलेगा, पहले अल्फा को बीटा से कराओगे तो alpha beta plus alpha into one by alpha one हो जाएगा, फिर वन बाय बीटा को बीटा से करेंगे फिर से वन हो जाएगा और यहाँ नीचे क्या आएगा बेटा वन अपॉन अल्फा बीटा। तो यहाँ पर अल्फा बीटा की वैल्यू क्या है वन बाय थ्री है, हमें पता है, टू हो जाएगा वन प्लस वन, और ये अल्फा बीटा की वैल्यू क्या है one by three, one by three ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा बेटा थ्री, तो वन बाय थ्री प्लस यहाँ क्या हो गया two plus three, that is two plus three five. तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ five plus one by three, five three ज़ा फिफ्टीन और ये सिक्सटीन बाय थ्री, यानी कि सम ऑफ रूट्स क्या था माइनस का एट बाय थ्री और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या हमारे पास जो कि क्या मिला बेटा product of root sixteen by three. तो मैं इस इक्वेशन के अंदर जो मैंने अभी यहाँ पर लिखी थी x square minus sum of roots जो कि अल्फा प्लस बीटा होता है, या खाली सम लिख दो बेटा, सम इंटू एक्स और प्लस में क्या होता है प्रोडक्ट जो कि आपका अल्फा बीटा है। तो यहाँ पर हमें जो सम मिला कितना मिला माइनस का eight by three minus minus plus eight by three यहाँ पर एक्स प्लस प्रोडक्ट कितना मिला sixteen by three equals to zero. ठीक है, तो बेटा यहाँ पर मैं थ्री को पूरी इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करवा रहा था, three x square plus eight x plus sixteen, ये हमारे लिए क्या होगा हमारा इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, देखते हैं कौन सा आंसर है। सारे पॉजिटिव में, सारे पॉजिटिव है तो ऑप्शन नंबर ए मेरा क्या होगा करेक्ट होगा। ठीक है, तो ये हमारे पास एक क्वेश्चन था क्वाड्रेटिक इक्वेशन रिलेटेड। देखते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कुछ इस तरीके का, ये भी एक प्रीवियस ईयर एग्जाम बेटा 2023 का ही क्वेश्चन, आई होप जहाँ तक मुझे याद है 2023 का ही क्वेश्चन है। <coughs> सॉरी। तो यहाँ पर बेटा जब मैं यहाँ पर इस क्वेश्चन को अच्छे तरीके से पढ़ूंगा तो मुझे क्या देखने को मिल रहा है, मुझे ये पता करना है कि इक्वेशन दे रखी है और इसके रूट्स क्या है, इक्वल है। रूट्स अगर इक्वल होते हैं तो जो डिस्क्रिमिनेंट होता है b square minus four a c, ये किसके इक्वल होता है, ये इक्वल्स टू जीरो होता है। तो इनमें से कौन सा एक्सप्रेशन या कौन सा एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन हमारे लिए सही है ये पता करना है। ठीक है, चलिए देखते हैं बेटा। तो यहाँ पर हमारे लिए इस इक्वेशन के अंदर देखो एक्स स्क्वायर तो है ही, ये भी x का हिस्सा है, ये भी x का हिस्सा है, ये भी x का हिस्सा है, तो मैं यहाँ पर माइनस कॉमन ले लेता हूँ, तो ये आएगा बेटा a plus B plus C और साथ में क्या आ जाएगा x, है ना, ये a ये b ये c, माइनस एक्स मैंने बाहर ले लिया, प्लस यहाँ क्या रहेगा b c plus C A equals to zero, इस तरीके से। अब मैं ये कंडीशन अप्लाई करता हूँ कि b square minus four A C will be zero. तो बी स्क्वायर, बी की क्या वैल्यू है बेटा, बी की वैल्यू हमारे पास माइनस के रूप में, तो माइनस का स्क्वायर करोगे तो ऑलरेडी पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये आएगा a plus B plus C का whole square minus four, a की क्या वैल्यू है, ए की वैल्यू है वन और सी की क्या वैल्यू है b c plus C A। ये जो पूरा है ये पर्टिकुलर हमारे पास सी का काम करेगा, ध्यान रखना कांस्टेंट के लिए खाली बी सी या खाली सी ए मत लेना, ठीक है बेटा। तो यहाँ पर इस तरीके से हम आगे बढ़ते हैं। तो देखो यहाँ होल स्क्वायर ओपन करते हैं तो a plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus का होता है टू सी ए। अच्छा, फिर यहाँ माइनस फोर मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का फोर बी सी आ जाएगा और माइनस का फोर ए सी या सी ए भी लिख सकते हो आप, दोनों एक ही बात है। ये किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल, क्योंकि ये कंडीशन है मेरे पास किसकी, इक्वल रूट्स होने की। अच्छा, इसको आगे सॉल्व करते हैं बेटा, तो a square plus B square plus C square, देखो ए बी वाला इक्वेशन तो टू ए बी ही रहेगा और यहाँ two B C minus four B C that will be minus का टू बी सी और two C A minus four C A ये किसके इक्वल होगा, minus two C A equals to zero. अब इसको मेरे को एक, जैसे मैंने यहाँ होल स्क्वायर ओपन किया तो मुझे यहाँ पर इसके ओपन वाले स्क्वायर को क्या करना है, पहले शॉर्ट में बनाना है, बंद करना है एक तरीके से ये कह दूँ। तो बेटा यहाँ क्या होगा, यहाँ जनरली हम ये देखते हैं कि बेटा हम ये तो देख पा रहे हैं कि जनरली ये इसी फॉर्मेट का आंसर है a plus B plus C का होल स्क्वायर, है ना, लेकिन इसके अंदर दो माइनस साइन, तो माइनस किसकी वजह से आया, क्या ए और बी माइनस साइन की वजह से आया, नहीं, ए और बी दोनों प्लस है तभी तो प्लस आया। अब बेटा जब बी प्लस हो गया तो सी माइनस हुआ, सी के माइनस होने की वजह से ये क्या हो गया, दोनों टर्म्स नेगेटिव हो गई, यानी कि ये हमारा किसका होल स्क्वायर है, a plus B minus C का होल स्क्वायर है, दैट विल बी जीरो। ये अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट कि यहाँ दोनों जो साइन है नेगेटिव कौन सी टर्म्स के पीछे है, सी वाले टर्म्स के पीछे है, यानी कि सी हमारा क्या रहेगा नेगेटिव, होल स्क्वायर उधर जाएगा तो बेटा ये क्या हो जाएगा a plus B minus C that will be zero, तो इसका ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या होगा, करेक्ट। ठीक है, अब सिंपल सा था, अगर आपको बेसिक हाँ एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज वगैरह याद है तो आसानी से हो जाएगा। ठीक है बेटा, देखते हैं next question, how many real roots does the equation, यहाँ पर तो यहाँ पर रियल रूट्स कितने होंगे आपको बताना है। तो जब भी मॉडुलस वाला क्वेश्चन, देखो बेटा मॉडुलस वाले क्वेश्चन को अच्छे तरीके से दिमाग में रखना। मॉडुलस आपके nda के पेपर में करीब मैं बता दूं दस क्वेश्चंस के अंदर आपको मॉडुलस मिलेगा, क्योंकि अपने आप में एक अलग ही वैरायटी है। कभी quadratic equation वाले क्वेश्चन मॉडुलस होगा, कभी इंटीग्रेशन वाले में होगा, कभी डिफरेंशिएशन वाले में होगा, हर जगह आपको मॉडुलस वाले क्वेश्चन तो मिल ही जाए। तो बेटा यहाँ पर हम लोग देखते हैं मॉडुलस का मीनिंग क्या होता है। कि जब हमारे पास दो केस बनता है बेटा, जब मैं x की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो लेता हूँ और x की वैल्यू क्या लेता हूँ, लेस देन जीरो लेता हूँ। जब मैं x की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो लूंगा तो ये हो जाएगा पॉजिटिव प्लस का three x plus two equals to zero, और x की वैल्यू लेस देन जीरो लोगे तो बेटा ये क्या होगा एक्स क्यूब, और यहाँ क्या रहेगा हमारे पास, आ, यहाँ रहेगा बेटा हमारे पास आ, प्लस का, प्लस की जगह माइनस का three x plus two equals to zero, ठीक है। जनरली यहाँ पर एक quadratic equation होनी चाहिए, तो यहाँ बेटा टू होगा, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया होगा, तो यहाँ पर हम लोग टू ले लेते हैं बेटा, इस तरीके से इसको थोड़ा सा हम लोग थ्री की जगह टू कर लेते हैं। हाँ हाँ जी, तो यहाँ पर हम लोग लेते हैं x square plus three x plus two और x square minus three x plus two, इस तरीके से। अच्छा, तो बेटा यहाँ पर अब आप देखो इस इक्वेशन को सॉल्व करो। सॉल्व कैसे करोगे, एक्स स्क्वायर फैक्टर ऐसे करो, एक फैक्टर हो जाएगा two x plus x plus two, two one two, ये जीरो। यहाँ फैक्टर करोगे तो क्या होंगे बेटा, यहाँ फैक्टर करेंगे तो माइनस का थ्री चाहिए, तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ माइनस का, यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं टू एक्स और एक लिख सकते हैं माइनस का एक्स और प्लस में क्या ले लेंगे टू, मल्टीप्लाई कराओगे तो पॉजिटिव का हो जाए। तो यहाँ पर बेटा कॉमन क्या आ रहा है एक्स, तो एक आया एक्स प्लस टू, यहाँ पर प्लस वन कॉमन आया एक्स प्लस टू, तो यहाँ पर एक्स की जो वैल्यू है वो क्या आ रही है, एक तो आ रही है माइनस वन और एक आ रही है माइनस टू, और यहाँ पर कॉमन क्या आ रहा है एक्स, तो यहाँ आएगा x minus two, minus one common आएगा तो फिर से एक्स माइनस टू, तो यहाँ जो एक्स की वैल्यूज आएगी एक आएगी वन और एक आएगी टू। अब देखो तो यहाँ जब मैंने लिया ही x ग्रेटर देन जीरो है तो नेगेटिव वैल्यूज कैसे दे सकता है, और जब मैंने लिया ही x लेस देन जीरो है तो ये पॉजिटिव वैल्यूज कैसे दे सकता है, यानी कि इसके रियल रूट्स एग्जिस्ट करेंगे नहीं, तो जीरो हमारा क्या होगा सही आंसर। ठीक है, तो ये हमारा इस तरीके से क्वेश्चन था। देखते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। If alpha and beta are the roots of the equation x square plus x plus two equals to zero, then what is this? तो बेटा ऐसे क्वेश्चन कई बार आए, अल्फा की पावर टेन, अल्फा की पावर नाइनटीन, कई बार ऑप्शंस के अंदर अल्फा की पावर टेन, अल्फा की पावर नाइनटीन इस तरीके से हमें दे रखा होता है। ठीक है बेटा, तो करेंगे कैसे इसको, तो किस तरीके से करेंगे बेटा, हमारे पास ये यहाँ पर इक्वेशन है x square plus x plus two equals to zero. मुझे ये बताओ सम ऑफ रूट्स क्या होगा, सम ऑफ रूट्स होगा alpha plus beta that will be minus का वन अपॉन में क्या हो जाएगा one, that will be minus one, और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या होगा अल्फा बीटा, वो हो जाएगा बेटा मेरे पास two by one that will be two. यहाँ से सम ऑफ रूट्स ये सम है और ये क्या है बेटा, ये प्रोडक्ट है। अच्छा, तो अब क्या करें, हमारे पास सॉल्व करने के लिए ये एक्सप्रेशन देखो, मैं इसी के अंदर आगे आपके पास सॉल्व कर लेता हूँ। ऊपर है अल्फा की पावर टेन, बीटा की पावर टेन, नीचे हम क्या इसको ऐसा लिख सकते हैं बेटा वन अपॉन अल्फा की पावर टेन और वन अपॉन बीटा की पावर टेन।
तो यहाँ से क्या होगा, ये तो ऊपर मैंने कोई चेंज यहाँ पर नहीं किया है, और नीचे बेटा अल्फा की पावर टेन बीटा की पावर टेन, तो अल्फा बीटा की पावर टेन एक तरीके से एलसीएम आ जाएगा। तो यहाँ आएगा पहले बीटा की पावर टेन प्लस यहाँ क्या आएगा अल्फा की पावर टेन। देखो यहाँ ऊपर वाली टर्म ऊपर वाली टर्म कैंसिल हो गई, तो क्या बचा वन अपॉन यहाँ क्या है वन अपॉन अल्फा बीटा की वैल्यू क्या है, alpha beta product of roots कितना है टू, तो बेटा आएगा वन अपॉन टू उसकी पावर में टेन। तो जब ये ऊपर जाएगा तो ये टू की पावर टेन है, टू की पावर टेन ऊपर जाएगा तो टू की पावर टेन ऐसे हमारे पास न्यूमरेटर पार्ट में आ जाएगा। टू की पावर टेन कितना होता है one zero two four, that is option number C will be correct. ठीक है, तो बेटा ये अल्फा बीटा की पावर वाले क्वेश्चंस कई बार nda exam में देखे गए हैं, तो अच्छे से करके जाना। ठीक है, देखो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इस तरीके वापस से स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन आया हमारे लिए बेटा। देखो क्या क्वेश्चन है, two x square plus three x minus alpha has the roots minus two and beta while the equation, एक इक्वेशन आपको दे दी, इसके दोनों रूट्स है जो है पॉजिटिव है, चलो ठीक है। हाँ अल्फा की वैल्यू और बीटा की वैल्यू क्या है ग्रेटर देन जीरो है, तो मुझे दो इक्वेशन दिए कि पहली बात तो अल्फा की वैल्यू क्या पूछी है और बीटा टू और टू एम जी पी के अंदर। अब देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन और सीक्वेंस एंड सीरीज दोनों हमारे पास एक ही क्वेश्चन के अंदर आ गए। जीपी के बारे में बात कर ली, यानी कि गुणोत्तर श्रेणी के बारे में बात कर रहा है। तो हम लोग पहले ये देखते हैं क्वेश्चन के अंदर कि दे क्या रखा है, two x square plus three x minus alpha equals to zero. इसके जो दो रूट्स है, पहला है माइनस टू और दूसरा है बीटा। तो बेटा sum of roots minus two plus beta कितना होगा, यहाँ से करेंगे तो बेटा आएगा माइनस थ्री बाय टू। अब क्या मुझे यहाँ से बीटा की वैल्यू पता कर चल सकती है? बिल्कुल चल सकती है। माइनस टू को उधर भेज दो, देख लेते हैं एक बार वापस। सम ऑफ रूट्स यानी कि minus two plus beta minus three by two that is minus b by a, correct है। तो ये टू उधर जाएगा तो बेटा हो जाएगा हमारे पास पॉजिटिव का माइनस थ्री बाई टू तो पहले से ही था, two minus three by two four minus one by two that is one by two. तो बीटा की वैल्यू क्या आ गई वन बाय टू। बीटा की वैल्यू वन बाय टू आ गई, तो हमें किसकी वैल्यू पता करनी है अल्फा की। तो बेटा अगर मैं सम के बाद, यहाँ था हमारा सम, और अब मैं बात करता हूँ प्रोडक्ट की। अब मैं क्या बात करता हूँ प्रोडक्ट की। प्रोडक्ट की बात क्या करते हैं, दोनों का मल्टीप्लाई माइनस टू इंटू बीटा किसके इक्वल होगा बेटा, यहाँ पर माइनस का अल्फा की वैल्यू है, सॉरी सी की वैल्यू है माइनस अल्फा अपॉन में हो जाएगा टू। तो यहाँ अगर मैं बात करूँ बेटा बीटा की वैल्यू प्लेस करता है, पहली बात तो माइनस से माइनस साइन कैंसिल कर लो, बीटा की वैल्यू कितनी आई वन बाय टू, और यहाँ पर क्या हो गया बेटा, यहाँ पर अल्फा बाय टू, टू से टू कैंसिल हो गया, तो अल्फा की वैल्यू क्या मिल रही है मेरे को टू मिल रही है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारे पहले वाले क्वेश्चन का क्या रहेगा आंसर। पहला क्वेश्चन तो हो गया। अब पहला क्वेश्चन हो गया तो दूसरा वाला पहले के जैसा ही है, इसी पर बेस्ड है, कैसे है देखते हैं बेटा। यहाँ पर हमें दिया हुआ है बीटा टू और टू एम, ये कैसे है जीपी में है। अच्छा क्या मेरे पास एम की वैल्यू है? नहीं, मेरे पास एम की वैल्यू नहीं है। तो बेटा एम की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, क्योंकि मुझे ये दे रखा है कि बीटा रूट एम की वैल्यू आपको पता करनी है। जब ये तीन चीज़ें जीपी के अंदर है तो मैं यहाँ वैल्यू लगाता हूँ बीटा की वन बाय टू, टू और टू एम।
जीपी की कंडीशन क्या होती है? जीपी की कंडीशन होती है बेटा, कोई तीन टर्म्स हमारे पास जीपी के अंदर होती है तो उसकी एक कंडीशन होती है। क्या कंडीशन होती है? जीपी की कंडीशन होती है बेटा बी स्क्वायर किसके इक्वल होता है? ए सी के, यानी मिडिल वाले टर्म का स्क्वायर करोगे तो ए इंटू सी के बराबर होगा। तो यहाँ पर हम यही काम करते हैं बेटा, <clears throat> मिडिल वाले टर्म यानी टू का स्क्वायर करेंगे वो किसके इक्वल होगा? वो इक्वल होगा one by two into two m के, तो टू से टू कैंसिल हो गया, तो यानी एम की वैल्यू कितनी मिली? टू का स्क्वायर फोर। हमें क्या पता करना है? Beta root m, you have to find the value of beta root m. Beta की वैल्यू हमारे पास वन बाय टू है, पहले से कैलकुलेट कर रही। एम की वैल्यू क्या है? एम की वैल्यू है फोर, तो अंडर रूट फोर क्या होता है? Two, one by two into two that will be one. हमारे लिए इस क्वेश्चन का क्या रहने वाला है? आंसर है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर था पर्टिकुलर वन। देखते हैं बेटा next question. Consider the function, एक फंक्शन दिया है मेरे को twenty seven x to the power minus two by three minus x upon four. अब ये भी बेटा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और दो हज़ार बाईस या फिर ये तेईस का ही सवाल है। ठीक है, तो देखो इस तरीके से इन्होंने क्वेश्चन बना दिया। पूछा है how many solution does the function f x equals to one have and how many solution does the function f x equals to minus one have. देखो अब देखते हैं बेटा यहाँ पर, तो यहाँ पर इस फंक्शन को मैं f x equals to one पे कैलकुलेट करता हूँ। तो फंक्शन में एफ एक्स की जगह मैं वन ले लेता हूँ, यहाँ आएगा twenty seven x to the power two by three minus x upon में क्या हो जाएगा फोर। तो बेटा फोर को उधर ट्रांसफर कर सकते हो और ट्वेंटी सेवन नीचे आ सकता है, तो ये आ जाएगा four upon twenty seven that will be equals to x to the power two by three minus x. अब मुझे इक्वेशन सॉल्व करनी है। अब थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन है बेटा, ध्यान देना। जब मुझे इक्वेशन सॉल्व करनी है तो हम क्या कर सकते हैं बेटा, मैं इसको इस फॉर्मेट का बना देता हूँ। देखो यहाँ पर मैं x की वैल्यू को इस तरीके से लिखता हूँ, x इस, आ, उसकी पावर वन बाय थ्री का स्क्वायर कर सकते हैं हम लोग। टू बाय थ्री है तो मैं वन बाय थ्री का स्क्वायर कर सकता हूँ, माइनस ले सकता हूँ x। तो मैं लेट करता हूँ, मैं लेट करता हूँ x to the power one by three को क्या लेट करता हूँ, y। Y let करोगे तो यहाँ x की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, y क्यूब के इक्वल हो जाएगी। यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं, तो यहाँ से x की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, y क्यूब के इक्वल हो जाएगी। वन बाय थ्री पावर उधर जाएगी तो क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। अच्छा देखो, तो यहाँ पर अब हम क्या कहते हैं बेटा, यहाँ ध्यान से देखना, मैं यहाँ पर वैल्यू रखता हूँ इधर, तो बेटा ये फोर बाय ट्वेंटी सेवन इसकी जगह आ जाएगा y, वाई स्क्वायर माइनस यहाँ क्या आएगा, यहाँ आएगा x की जगह वाई क्यूब। तो हमारे लिए नई इक्वेशन क्या बनी, हमारे लिए जो नई इक्वेशन बनी वो ये थी बेटा four by twenty seven equals to यहाँ पर क्या हो गया हमारे पास, यहाँ था x की power one by three y square minus y cube, y square minus y cube. अच्छा इसको सिंप्लीफाई करते हैं बेटा, तो ये क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन उधर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो four will be equal to twenty seven y square minus twenty seven y cube. और जनरली मैं इसको इस फॉर्मेट में लेके आऊँ तो twenty seven y cube minus twenty seven y square plus four equals to zero. तो ये एक तरह की क्या है बेटा, क्यूबिकल इक्वेशन।
अब इस क्यूबिकल इक्वेशन को सॉल्व करना है, तो सॉल्व करने के लिए पहले इसका एक फैक्टर ढूंढ लेते हैं। फैक्टर ढूंढ के बाद हम लोग क्या कर लेंगे, लॉन्ग डिवीजन मेथड से इसका आंसर निकाल। तो फैक्टर आप देखिए बेटा y की value minus one by three जब मैं यहाँ पर रखूँगा तो मुझे इस इक्वेशन की वैल्यू क्या आज मिलेगी, जीरो। अब अगर y की value minus one by three है तो आप कह सकते हैं थ्री वाई प्लस वन ये हमारे लिए क्या होगा, एक फैक्टर का काम करेगा। इसका काम करेगा फैक्टर का। अब बेटा इसको सॉल्व करते हैं, सॉल्व करते हैं तो अगर थ्री वाई प्लस वन इसका एक फैक्टर है तो ये थ्री वाई प्लस वन लिखा। मैं लॉन्ग डिवीजन मेथड करता हूँ, सॉरी, तो लॉन्ग डिवीजन मेथड क्या कहता है, अंदर वाला एक्सप्रेशन आप यहाँ रखें twenty seven y cube minus twenty seven y square और प्लस का क्या हो जाएगा फोर। डिवाइड करें तो डिवाइड करने के लिए आपको सबसे पहले twenty seven y cube upon three y करना पड़ेगा, जो कि आएगा नाइन वाई स्क्वायर। तो पूरी इक्वेशन को नाइन वाई स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। नाइन वाई स्क्वायर को इससे करोगे तो twenty seven y cube plus हो जाएगा नाइन वाई स्क्वायर, ठीक है। अब बेटा यहाँ क्या होगा, ट्वेंटी सेवन माइनस साइन कर देता है, ये कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर, minus twenty seven minus nine that will be minus का थर्टी सिक्स वाई स्क्वायर और प्लस का मैंने के लिए यहाँ पर फोर। अब बेटा मैं यहाँ पर क्या क्वेश्चन के अंदर वैल्यू लाऊं, इसके अंदर इसका डिवाइड करोगे तो माइनस का आएगा बेटा ट्वेल्व वाई, कितना मिलेगा माइनस का ट्वेल्व वाई, यानी कि माइनस ट्वेल्व वाई को इससे मल्टीप्लाई करो माइनस थर्टी सिक्स वाई स्क्वायर, और जब माइनस ट्वेल्व वाई को वन से करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा माइनस का ट्वेल्व वाई। इस तरीके से साइन चेंज करेंगे, ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, ये कैंसिल हो गया, कैंसिल हुआ तो ये हमारे पास क्या रहा फोर प्लस ट्वेल्व वाई, क्या रहा फोर प्लस ट्वेल्व वाई या ट्वेल्व वाई प्लस फोर भी लिख सकता हूँ मैं, वो ज़्यादा आसान रहे, ट्वेल्व वाई प्लस का फोर। तो इस इक्वेशन को किससे मल्टीप्लाई करें, इस इक्वेशन को अगर मैं फोर से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो यहाँ पर लास्ट में क्या मिलेगा फोर, तो बेटे हो जाएगा ट्वेल्व वाई प्लस फोर, तो यहाँ माइनस माइनस ये दोनों कैंसिल, तो यानी कि एक फैक्टर तो मेरे लिए आया था थ्री वाई प्लस वन और एक फैक्टर क्या मिला मुझे nine y square minus twelve y plus four equals to zero. अब जनरली ये है क्या बेटा, nine y square minus twelve y plus four equals to zero, ये क्या है बेटा, ये हमारे लिए थ्री वाई प्लस वन तो यहाँ पर था ही, ये जो है हमारे पास ये है बेटा थ्री वाई माइनस टू का होल स्क्वायर, ये क्या है बेटा थ्री वाई माइनस टू का होल स्क्वायर, आप चेक करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास कितनी वैल्यूज मिल रही है, तो यहाँ पर बेटा y की वैल्यू मिली एक तो माइनस का वन बाय थ्री, जब मैं इसको जीरो के इक्वेट करूँगा और एक बार y की वैल्यू स्क्वायर तो जीरो में चला जाएगा, तो यहाँ y की वैल्यू क्या मिलेगी टू बाय थ्री। तो कितनी रियल वैल्यूज आई हमारे पास, दो रियल वैल्यूज आई, two real values are there.
तो देखा आपने कितना कैलकुलेटिव था। तो बेटा nda के अंदर बिल्कुल कुछ क्वेश्चंस आपको कैलकुलेटिव मिलेंगे ही मिलेंगे, तो आपको इस तरीके से उनको सॉल्व करना है। तो यहाँ पर f x equals to one ये किसके इक्वल आएगा बेटा, टू रियल रूट्स हमारे पास आ गए, टू सॉल्यूशंस हमारे पास एक तरह से देखने को मिल गए। अब बेटा ये आपके लिए एक तरीके से टास्क है, f x equals to minus one. तो f x equals to minus one जब आप रखोगे तो या वन की जगह क्या करना, माइनस वन, देखना चेक करना कितने आपको इसके सॉल्यूशन मिलते हैं। ठीक है, तो ये आपके लिए टास्क है बेटा। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो, if the roots of the equation, ये एक इक्वेशन दे रखी है x square plus p x plus q, इसके रूट्स है बेटा, अल्फा की वैल्यू है टेन नाइनटीन डिग्री और बीटा की वैल्यू क्या है टेन ट्वेंटी सिक्स डिग्री। तो ये रूट्स हमारे पास टेन की फॉर्मेट में दे रखे हैं और मुझे पूछा गया है कि इनमें से कौन सा सही है। तो बेटा जनरली मैं अगर सम ऑफ रूट्स करूँ अल्फा प्लस बीटा तो वो क्या आएगा tan nineteen plus tan twenty six, और अगर मैं अल्फा बीटा करता हूँ प्रोडक्ट ऑफ रूट्स तो ये आएगा बेटा टेन नाइनटीन और यहाँ क्या आ जाएगा टेन ट्वेंटी सिक्स। अब यहाँ पर मुझे ट्रिग्नोमेट्री का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। ट्रिग्नोमेट्री क्या होता है, देखो बेटा टेन ए प्लस बी का formula, tan alpha plus beta का फार्मूला क्या होता है, या मैं ए प्लस बी लिखता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो। तो वो फार्मूला होता है tan A plus tan B upon क्या होगा one minus tan A tan B, इस तरीके से। तो यहाँ पर हमारे पास जो वैल्यू है बेटा इस तरीके से हम लोग देख सकते हैं। इक्वेशन है हमारे पास क्या, इक्वेशन है हमारे पास x square plus p x plus q equals to zero. तो यहाँ अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या है, माइनस का पी अपॉन वन, और अल्फा बीटा की वैल्यू क्या है बेटा, अल्फा बीटा की वैल्यू है केवल और केवल क्यू, यानी कि इसकी वैल्यू है हमारे पास माइनस का पी और इसकी वैल्यू क्या है क्यू। अब मैं यहाँ पर ए और बी की जगह बेटा 19 और 26 रखता हूँ। देखो यहाँ फर्दर हम लोग इसको सॉल्व कर रहे हैं, तो हम लोग यहाँ क्या करते हैं बेटा, टेन मैं ए की वैल्यू ले लेता हूँ नाइनटीन और बी की वैल्यू ले लेता हूँ ट्वेंटी सिक्स, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा tan nineteen plus tan twenty six और साथ ही साथ वन माइनस टेन नाइनटीन और टेन ट्वेंटी सिक्स। अब ये कितना हो गया बेटा टेन फोर्टी फाइव, टेन फोर्टी फाइव कितना होता है, टेन फोर्टी फाइव होता है वन, तो यहाँ पर तो रहा आपके लिए वन, और बेटा यहाँ ए प्लस बी कितनी वैल्यू है इसकी, माइनस का पी अपॉन वन माइनस इसकी वैल्यू क्या है, इसकी वैल्यू है क्यू। ठीक है, वन माइनस ये हमारे लिए क्यू है, क्रॉस मल्टीप्लाई कराओ, one minus q will be minus p. तो बेटा हमारे पास जो रिजल्ट है किस तरीके से आएगा, ये पी इधर आएगा तो क्या हो जाएगा पॉजिटिव, और ये माइनस का क्यू ये किसके इक्वल रहेगा हमारे पास माइनस वन के, या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हो। देखो बेटा फर्स्ट ऑप्शन मेरा मैच करता हुआ नजर आ रहा है किस तरीके से, यहाँ अगर मैं इस क्यू को उधर ले जाऊँ तो ये हो जाएगा बेटा q minus p, yes q minus p equals to one. तो पहला ऑप्शन हमारे लिए क्या है, सही। ठीक है बेटा, तो आज के सेशन में हमने कॉम्प्लेक्स नंबर और क्वाड्रेटिक इक्वेशन रिलेटेड क्वेश्चन किए। ठीक है, आई होप आप सभी को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया। तो बेटा अब आपका काम क्या है, तो Shaurya Bharat Officers Hub पर बने रहना है और साथ ही साथ आपको बेटा Shaurya Bharat App को डाउनलोड करके कोर्स ज्वाइन करना। अब गर्ल्स के लिए तो एब्सोल्युटली फ्री, ठीक है, बॉयज़ के लिए बेटा ऐसे कोई चिंता करने की बात नहीं है, कोई ज़्यादा बड़ी फीस नहीं है। तो प्लीज़ आप Shaurya Bharat App को डाउनलोड करें जिसके अंदर बहुत सारे फीचर्स हैं। पहला है E-Books का, जो भी हम लोग थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ते हैं बेटा, थ्योरेटिकल पार्ट आपको लैंग्वेज की फॉर्म में लिखा मिलेगा वहाँ पर। लाइव क्लासेस चलती है, लाइव इंटरेक्शन चलता रहता है। और क्या है बेटा, Video Lectures है, प्री रिकॉर्डेड Video Lectures आपके कॉन्सेप्ट को और अच्छा बनाने के लिए। Practice Tests है, हज़ारों की संख्या में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे हर सब्जेक्ट रिलेटेड। साथ ही साथ लाइव एग्जाम भी होगा, अपनी क्या कहते हैं रैंक को पैन इंडिया लेवल पर मैच कीजिए। All India super test series चलती है। और डाउट बॉक्स, देखो बेटा अपने आप में अलग ही खासियत है डाउट बॉक्स। अगर आप कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है और आपको उसके अंदर कोई डाउट आ रहा है तो बिल्कुल वहाँ उसी क्वेश्चन के ऊपर डाउट रेज करने का ऑप्शन होगा, जहाँ पर आपका डाउट सीधे हम टीचर्स तक पहुँच सकता है और वो डाउट पहुँचेगा, हम जितना जल्दी पॉसिबल हो सके आपके डाउट्स का रिप्लाई करेंगे। ठीक है बेटा, तो ये Shaurya Bharat App जरूर डाउनलोड कीजिए। फाइव लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स इस पर भरोसा जता चुके हैं, तो आप भी भरोसा कीजिए बेटा। चलिए मिलेंगे हम लोग इस मैथ सब्जेक्ट के नेक्स्ट सेशन में। चलिए तब तक के लिए जय हिंद।